उत्पलेशं सभासाद्या इव चित्रा महेश्वरी चित्रोत्पलेति कथिता सर्वपाप प्रणाशिनी।
नमस्कार, मैं Trinath Rana, चित्रोत्पला की धारा चलचित्र श्रृंखला की कड़ी क्रमांक 55 में आपका स्वागत है। मित्रों, इस श्रृंखला की पिछली कड़ी में हमने खरौद में विराजित भगवान लक्ष्मणेश्वर महादेव जी के दर्शन किए। आज की इस कड़ी में हम खरौद में ही स्थित पुरातात्विक महत्व के एक मंदिर इंदल देउल मंदिर का अवलोकन करेंगे। तो आइए आरंभ करते हैं। छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा जिले में महानदी के उत्तरी तट से कुछ ही दूरी पर बसा है ग्राम खरौद। यहाँ पुरातात्विक महत्व के अनेक मंदिर स्थित हैं। इन्हीं में से एक अत्यंत प्राचीन मंदिर है इंदल देउल मंदिर, जिसे इंदल देव मंदिर के नाम से जाना जाता है। पुरातत्ववेत्ताओं के अनुसार इस मंदिर का निर्माण 7वीं शताब्दी में हुआ था। भगवान शिव जी को समर्पित यह मंदिर प्रस्तर निर्मित 4 फुट ऊंची जगती पर स्थापित है। प्रवेश द्वार एवं जगती के अतिरिक्त मंदिर का समस्त भाग इष्टिका निर्मित है। पश्चिमाभिमुखी इस मंदिर में वर्तमान में गर्भगृह ही सुरक्षित है, जिसकी बाह्य भित्तियां सप्तरथ शैली में निर्मित हैं। इसमें भद्ररथ, कर्णरथ, प्रतिरथ एवं प्रतिकर्ण इत्यादि सम्मिलित हैं। 7वीं शताब्दी में निर्मित इस मंदिर के शिखर का सम्मुख भाग ध्वस्त हो गया था, जिसे भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के संरक्षणकर्ताओं द्वारा संरक्षित करने का प्रयास किया गया है। मंदिर की प्रस्तर निर्मित द्वार शाखाएं अत्यंत सुंदर प्रतिमाओं एवं लता अलंकरणों से सुसज्जित हैं। मंदिर की भित्तियों में भी अत्यंत सुंदर प्रतिमाएं निर्मित हैं, परंतु लंबे समयांतराल में वे तनिक क्षरित हो चुकी हैं। आइए इन प्रतिमाओं का सूक्ष्मतापूर्वक अवलोकन करते हैं। प्रस्तर निर्मित जगती 4 फुट ऊंची है। प्रत्येक दिशा की बाह्य भित्ति सप्तरथ शैली में निर्मित है। इनमें एक भद्ररथ, 2 प्रतिरथ, 2 प्रतिकर्ण एवं 2 कर्णरथ सम्मिलित हैं। मध्य की ऊर्ध्वाधर श्रेणी भद्ररथ एवं कोने की ऊर्ध्वाधर श्रेणी कर्णरथ कहलाती है। पश्चिमी भित्ति के कर्णरथ पर हम देख रहे हैं भगवान गणेश जी की प्रतिमा। गणपति प्रतिमा के ऊपर एक कीर्तिमुख भी अंकित है। ऊपर का भाग पुनर्रचित है। भद्ररथ के मध्य में हम कमल पुष्प देख सकते हैं, जिसमें पद्मासन में बैठी कोई प्रतिमा थी, जिन्हें वर्तमान में पहचान पाना तनिक कठिन है।
दक्षिणी पार्श्व भित्ति के शिखर भाग में भद्र रथ में ऊर्ध्वाधर क्रम में अनेक प्रतिमाएं निर्मित हैं। प्रतिमाएं तनिक अस्पष्ट हैं। हम देख रहे हैं भगवती गजलक्ष्मी जी को, उनके ऊपर निर्मित हैं भगवान विष्णु, उनके ऊपर एक और प्रतिमा तथा उनके ऊपर भगवान शिव जी की प्रतिमा। हम अपने दक्षिण हस्त की ओर कर्ण रथ में देख रहे हैं भगवान नृसिंह जी की प्रतिमा। प्रतिमा के ऊपर कीर्तिमुख एवं इनके ऊपर अन्य प्रतिमाएं। ऊपर हम कर्ण आमलक भी देख सकते हैं। शिखर के कोने में ईंटों को काटकर जो आम्रपल्लव की आकृति निर्मित की गई है उसे कर्ण आमलक कहते हैं। मंदिर में स्थान स्थान पर भारवाहक गण भी निर्मित किए गए हैं। इनमें से कुछ गण मालिका भी धारण किए हुए हैं। प्रत्येक भित्ति में कुछ अश्वारोही भी निर्मित किए गए हैं। हालांकि ये वर्तमान में क्षतिग्रस्त हैं, तथापि हम इन्हें पहचान सकते हैं। अश्वों की ये प्रतिमाएं इस प्रकार निर्मित की गई हैं कि भिन्न भिन्न दिशाओं से ये दो अश्व दिखाई देते हैं, परंतु कोने पर इनके सिर एक ही दिखाई देते हैं। आइए अवलोकन करें पूर्वी बाह्य भित्ति का। पूर्वी बाह्य भित्ति में कर्ण रथ में हम देख पा रहे हैं गरुड़ासीन भगवान विष्णु जी की प्रतिमा। इनके ऊपर एक और प्रतिमा भी दिखाई दे रही है। ये प्रतिमाएं तनिक क्षरित हैं, तथापि कठिनता से पहचानी जा सकती हैं। इनके पार्श्व में प्रतिरथ में एक और देव प्रतिमा दिखाई दे रही है जो संभवतः ब्रह्मा जी की हो सकती है। पूर्वी भित्ति के जंघा भाग पर भद्र रथ में एक खड़ी प्रतिमा दिखाई दे रही है। इनके ऊपर जो प्रतिमा थी वह खंडित हो चुकी है। शिखर भाग के भद्र रथ में निर्मित है हिरण्यकश्यपु का पेट चीरते हुए भगवान नृसिंह। इनके ऊपर एक बैठी हुई आकृति, उनके ऊपर ब्रह्मा और उनके ऊपर एक अन्य आकृति। इनके पार्श्व में प्रतिरथ में मालिका धारण किए हुए एक आकृति हम देख पा रहे हैं। पार्श्व में कर्ण रथ में एरावत पर आरूढ़ शची एवं इंद्र। इस प्रतिमा के ऊपर एक कीर्तिमुख व ऊपर पुनः यही आकृति निर्मित है। उत्तरी पार्श्व भित्ति के जंघा भाग में कर्ण रथ पर हम एक प्रतिमा देख रहे हैं जो भगवान नृसिंह जी की हो सकती है। ऊपर शिखर भाग में भी ऐसी ही प्रतिमा निर्मित है। भद्र रथ में जंघा भाग पर दस भुजाओं से युक्त एक आकृति है। ये नटराज हैं अथवा दस भुजा देवी, इनकी पहचान तनिक कठिन है।
मंदिर के सम्मुख गर्भगृह तक पहुंचने हेतु सोपान निर्मित हैं। द्वार शाखा से ऊपर का अधिकांश भाग क्षतिग्रस्त हो गया था, जिसे पुनर्रचित करने का प्रयास किया गया है। द्वार शाखा से उत्तर की ओर इष्टिका निर्मित भित्ति पर हम देख पा रहे हैं भगवान गरुड़ासीन विष्णु जी की प्रतिमा। द्वार शाखा के दक्षिणी भाग में मयूरासीन कार्तिकेय जी। द्वार शाखा प्रस्तर निर्मित होने के कारण सर्वाधिक सुरक्षित अवस्था में है। द्वार शाखा तीन शाखाओं में विभाजित है। भीतर की शाखा सुंदर लता वल्लरियों से सुसज्जित है। मध्य की शाखा मणि पंक्तियों से एवं विविध पुष्पों से सुसज्जित किया गया है। सिरदल में निर्मित मकर मुख से ये लताएं निकलती हुई प्रतीत होती हैं। बाह्यतम शाखा में नदी देवियों की प्रतिमाएं निर्मित हैं। द्वार शाखा में उत्तरी ओर हम दर्शन कर रहे हैं पवित्र नदी देवी गंगा जी के। मंदिर में प्रवेश करने से पूर्व हम पवित्र नदी देवियों का स्मरण करते हैं, जिससे हमारा अंतःकरण शुद्ध होता है। तत्पश्चात हम मंदिर में प्रवेश करते हैं। नदी देवी के चरणों के निकट एक और देवी की प्रतिमा निर्मित की गई है। भगवती गंगा जी के हाथ में कलश है एवं सिर के ऊपर छत्र निर्मित है। द्वार शाखा के दक्षिणी ओर हम देख रहे हैं कच्छप वाहिनी नदी देवी यमुना। ये अत्यंत महीन वस्त्र धारण की हुई हैं। इनके हाथ में भी दिव्य कलश है व सिर पर मयूर छत्र है। इनके पार्श्व में भी एक और प्रतिमा निर्मित है। इन्होंने भी महीन वस्त्र धारण किए हुए हैं। यमुना जी के हाथ सुंदर कंकड़ों से सुसज्जित हैं। द्वार शाखा का सिरदल सुंदर देवी देवताओं की प्रतिमाओं से सुसज्जित है। यहाँ हम देख पा रहे हैं नाग एवं नागी का युगल और इनके पार्श्व में एक और नागी की प्रतिमा। देख रहे हैं हम भगवान ब्रह्मा जी हंस पर आरूढ़। इनकी चार भुजाएं हैं। इनके पार्श्व में ललाट बिंब पर हम देख पा रहे हैं भगवान शिव एवं देवी पार्वती ललितासन में। युगल प्रतिमा के पार्श्व में गरुड़ासीन भगवान विष्णु एवं उनके पार्श्व में अनेक नाग नागियों के प्रतिमाएं। द्वार शाखा का अंतरतम भाग भी सुंदर कमल पुष्पों व अन्य कलाकृतियों से सुसज्जित है। इस पर किया गया अत्यंत आकर्षक उत्कीर्णन हम देख पा रहे हैं। मंदिर का गर्भगृह वर्गाकार है। इसमें प्रत्येक भुजा की लंबाई छः फुट तीन इंच है। मंदिर का गर्भगृह वर्तमान में प्रतिमा विहीन है। इसमें कुछ प्राचीन वास्तुखंड रखे हुए हैं। इस प्रकार आज के इस चलचित्र में हमने अवलोकन किया खरौद में स्थित प्राचीन इंदल देव मंदिर का। आगामी चलचित्र में हम खरौद में स्थित शबरी माता मंदिर के दर्शन करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।